SWAGATAM दोस्तों। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे जब Shani आपकी कुंडली के ग्यारहवें भाव में आके बैठता है तो किस तरह के फल या परिणाम देता है। दोस्तों उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। दोस्तों Shani रिप्रेजेंट करता है आपके पास्ट लाइफ डीड को, यानी आप जो पास्ट जन्म में जो कर्म किए हो उससे Shani रिप्रेजेंट करता है। और दोस्तों उसके बेस पे Shani इस जन्म में आपकी कुंडली में किसी भी हाउस में वो पोजीशन लेता है और वो पोजीशन होता है बेस्ड ऑन आपके पास्ट लाइफ के कर्म की। अगर आपका पास्ट लाइफ में कर्म अच्छा है तो उसकी पोजीशन Shani की इस जन्म में आपके लगन कुंडली में स्ट्रांग होती है, उच्च की होती है। अगर पास्ट लाइफ के कर्म खराब होते हैं तो उसके बेस पे आपकी कुंडली में उसकी पोजीशन वीक होती है या अच्छी पोजीशन पे नहीं होता। और दोस्तों साथ ही Shani रिप्रेजेंट करता है Delay को, रिस्ट्रिक्शंस को, किसी भी तरह की रुकावट को Shani रिप्रेजेंट करता है। Shani रिप्रेजेंट करता है आपके करियर को, आपके वर्क को, आपके कर्मा को। Shani रिप्रेजेंट करता है डिसिप्लिन को, ऑर्डर को, लॉ को। Shani रिप्रेजेंट करता है लाइफ की रियलिटी को। Shani रिप्रेजेंट करता है एक्सपीरियंस चीज़ों को, आपके ट्रेडिशनल वैल्यू को, कल्चर को Shani रिप्रेजेंट करता है। दोस्तों 11th house रिप्रेजेंट करता है किसी भी तरह के गेन को, यानी लाभ को। 11th house रिप्रेजेंट करता है आपके मल्टीपल सोर्सेस ऑफ इनकम को, यानी कि income from other sources, income from salary, किसी बिजनेस से, यानी आपके मल्टीपल जो व्यवहार होते हैं वहाँ से जो आपको पैसे आते हैं उसको 11th house करता है रिप्रेजेंट। 11th house रिप्रेजेंट करता है आपके प्रोफेशनल और सोशल नेटवर्क को, जहाँ से आप बिजनेस लेते हो, यहाँ से आप पैसे कमाते हो। साथ ही 11th house रिप्रेजेंट करता है आपके बड़े भाई बहन को। 11th house रिप्रेजेंट करता है आपके फ्रेंड्स को। दोस्तों जैसा कि मैंने कहा, 11th house रिप्रेजेंट करता है आपके सोशल नेटवर्क को, आपके फ्रेंड सर्कल को, आपके प्रोफेशनल नेटवर्क को। और Shani जब आपकी कुंडली के ग्यारहवें भाव में आके बैठता है तो ये Shani के लिए बहुत ही अच्छा घर होता है, शुभ घर होता है, क्योंकि Shani ग्यारहवें हाउस का कारक है, यानी कुंभ राशि में Shani स्वग्रही होता है, उच्च का होता है, अच्छी पोजीशन पे होता है। तो जब Shani अपने कुंडली के स्वभाव में आके बैठता है तो ऐसे जातक अपने ज़िंदगी में बिजनेस के थ्रू और अपने सोशल नेटवर्क के थ्रू बहुत पैसे अर्न करते हैं। ये हाउस इनके लिए बहुत लकी होता है, क्योंकि Shani वाले जातक हमेशा हार्डवर्किंग होते हैं और वो अपने डेडिकेशन से और हार्डवर्क से पैसे कमाते हैं। इसीलिए जब Shani ग्यारहवें हाउस में आके बैठता है तो वो खुल के काम करता है और ग्यारहवां हाउस रिप्रेजेंट करता है आपके मल्टीपल सोर्सेस ऑफ इनकम को। तो इसी के कारण दोस्तों इनका जो सोशल नेटवर्क होता है वो काफ़ी मैच्योर लोगों से होता है, समझदार लोगों से होता है और इनको बहुत सारे बिजनेस के बेनिफिट्स आराम से मिल जाते हैं। इसलिए इनके जो मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम बहुत हाई होते हैं, जिनका Shani ग्यारहवें हाउस में उच्च का हो, कुंभ राशि के साथ में हो या वीनस के साथ में हो।
दोस्तों, जब Shani आपकी कुंडली के ग्यारहवें भाव में आके बैठता है तो दोस्तों साथ में ये भी ऑब्जर्व किया गया है, ऐसे जातक तो अपने लाइफ में वेल्थ कमाते हैं, यानी बहुत सारे पैसे कमाते हैं, लेकिन जो उनका लिविंग होता है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, वो बहुत सिंपल होता है। आपको उनको देख के लगेगा नहीं कि ये लोग बहुत रिच हैं या ये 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 लोग शो शाइनिंग करने में या पैसे उड़ाने में बिलीव नहीं करते हैं। इनके पास बहुत सारी प्रॉपर्टी होगी, बहुत सारे वेल्थ होंगे, लेकिन जब आपसे वो मिलेंगे तो ये लोग बहुत हम्बल होते हैं। उनको देख के आपको लगेगा नहीं कि बहुत ज़्यादा पैसे अर्न करते हैं या इनके पास बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ हैं। तो इनका नेचर बहुत अच्छा होता है, सिंपल लिविंग, हाई थिंकिंग वाली सोच होती है और इसीलिए ऐसे जातक बाय नेचर, बाय बोल सकते हैं आप फीचर से बहुत हम्बल होते हैं, बट ये लोग बहुत ज़्यादा हार्डवर्किंग होते हैं। इसी के कारण ये लोग लाइफ में वेल्थ कर सकते हैं एक्वायर। दोस्तों, 11th house रिप्रेजेंट करता है आपके सोशल नेटवर्क को। सोशल नेटवर्क ऐसा भी हो सकता है दोस्तों, आपका मैच्योर हो सकता है, इमेच्योर हो सकता है, आपके आपके एज के लोग हो सकते हैं। लेकिन अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं या जॉब करते हैं तो जो आपका नेटवर्क काफ़ी काम करता है किसी भी चीज़ के लिए, आपकी लाइफ में ग्रोथ के लिए। तो जब Shani आपके कुंडली के ग्यारहवें भाव में आके बैठता है तो ऐसे जातक का जो सोशल नेटवर्क होता है या जो फ्रेंड्स होते हैं वो बहुत मैच्योर होते हैं, उनसे एल्डर होते हैं, उनसे बड़े होते हैं, तो उन्हें वो लाइफ में सही डायरेक्शन देते हैं और इसके कारण से ही इनके जो वेल्थ या इनकम हो सब कह सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि इन्हें डायरेक्शन सही मिलता है बिजनेस के लिए या किसी जॉब में रेफरेंस के लिए, और इसके कारण से ये लाइफ में काफ़ी सक्सेसफुल होते हैं। दोस्तों, जब Shani आपकी कुंडली के ग्यारह भाव में आके बैठता है तो ये आपको एक अच्छा योग देता है वेल्थ का, मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम का। बट जब Shani ग्यारहवें हाउस में आके बैठता है तो उसकी तीसरी दृष्टि पहले स्थान पर पड़ती है और पहला स्थान रिप्रेजेंट करता है आपको, आपकी पर्सनालिटी को, आपके माइंड को, आपकी फिजिकल अपीयरेंस को, आपकी सोच को। तो दोस्तों, ऐसे जातक जिनकी कुंडली में Shani ग्यारहवें भाव में बैठता है और उसकी दृष्टि पहले स्थान पर पड़ती है, ऐसे जातक बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड होते हैं, हार्ड वर्किंग होते हैं, डिसिप्लिन्ड होते हैं और यही सब जो दोस्तों रीज़न होता है कि ये लाइफ में पैसे और वेल्थ अर्न करते हैं। क्योंकि अगर आपको लाइफ में पैसे और वेल्थ अर्न करना है तो उसके लिए आपको डेडिकेशन चाहिए, डिटर्मिनेशन चाहिए, हार्डवर्क चाहिए। ये सब में नहीं होता है दोस्तों। अगर आपका Shani ग्यारहवें स्थान पे उच्च की पोजीशन पे है, अच्छी पोजीशन पे है, तो ऐसे जातक बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन होते हैं और बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं और इसी रीज़न के कारण ये लोग लाइफ में बहुत सक्सेसफुल होते हैं और बहुत सारे पैसे लाइफ में अर्न कर लेते हैं। दोस्तों, साथ ही ये भी देखा गया है जब Shani आपके ग्यारहवें स्थान पर बैठता है, उसकी तीसरी दृष्टि पहले स्थान पर पड़ती है, तो अगर Shani की पोजीशन अच्छी नहीं है, नीच का है या किसी पाप ग्रह से पीड़ित है, तो ऐसे जातक को बोन रिलेटेड इश्यूज होते हैं, यानी नीज में प्रॉब्लम, नी पेन, आर्थराइटिस, इस टाइप की बीमारियां उन्हें होती है। क्योंकि पहला हाउस और छठा हाउस रिप्रेजेंट करता है आपके डिजीज़ को, क्योंकि पहला हाउस आपका फिजिकल अपीयरेंस, आपकी पूरी बॉडी है। तो अगर कुछ डिजीज़ या परेशानी होती है तो आपकी बॉडी के अंदर होती है। तो यहाँ पे देखा गया है जब Shani देखता है ग्यारहवें स्थान से तो ऐसे जातक को बोन रिलेटेड हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं। दोस्तों, जब Shani आपके कुंडली के ग्यारहवें भाव में आके बैठता है तो उसकी सातवीं डायरेक्ट दृष्टि पाँचवें स्थान पर पड़ती है और पांचवा स्थान रिप्रेजेंट करता है आपके ग्रेजुएशन को, यानी आपके हायर स्टडीज़ को, आपके क्रिएटिविटी को, स्पेकुलेशन को, स्टॉक मार्केट को, आपके लव अफेयर्स को। तो दोस्तों, जब Shani की डायरेक्ट दृष्टि पाँचवें स्थान पे पड़ती है तो वो आपके जो उसके सुख को Delay करता है। दोस्तों, ऐसा देखा गया है आपका जो ग्रेजुएशन होता है आपको वो करने के लिए, कंप्लीट करने के लिए आपको काफ़ी हार्डवर्क करना पड़ता है, आपको काफ़ी डिसिप्लिन लगता है या कुछ ना कुछ हर्डल्स या प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है जिसके कारण आपको वो जो आपका ग्रेजुएशन है वो Delay हो जाता है। तो हायर स्टडीज़ वो कर लेते हैं अचीव, बट इन्हें बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं to achieve the higher studies. दोस्तों, जब Shani आपके कुंडली के ग्यारहवें भाव में बैठता है और उच्च का बैठता है या स्वग्रही बैठता है, उसकी सातवीं दृष्टि पाँचवें स्थान पर पड़ती है और पांचवा स्थान रिप्रेजेंट करता है स्पेकुलेशन को, स्टॉक मार्केट को। तो दोस्तों, ऐसा देखा गया है जब भी Shani आपके कुंडली के ग्यारहवें भाव में बैठता है और अच्छी पोजीशन पे है तो ऐसे जातक स्टॉक मार्केट में, स्पेकुलेशन में बहुत अच्छा करते हैं, वहाँ से बहुत सारे पैसे कमाते हैं। अगर वो ख़राब पोजीशन में है, वीक का है, नीच का हो गया है, तो ऐसे जातक because of क्या कह सकते हैं कि आप उनका जो डिसीज़न मेकिंग के कारण वो रॉन्ग डिसीज़न ले लेते हैं और मार्केट में बहुत लॉस कर देते हैं। लेकिन अगर अच्छी पोजीशन में है तो ऐसे जातक बहुत स्टेबल होते हैं, माइंड से समझदार होते हैं, सबका राय लेके चलते हैं और ऐसे जातक लोग बहुत ही अच्छा करते हैं स्टॉक मार्केट के अंदर। दोस्तों, Shani जब आपकी कुंडली के ग्यारहवें भाव में बैठता है उसकी दसवीं दृष्टि आठवें स्थान पर पड़ती है और आठवां स्थान डिफाइन करता है सडन लाइफ के अप्स एंड डाउन को। अचानक में ही कुछ चल रहा था, कुछ और हो गया, अचानक में आप अमीर थे गरीब हो गए, आप अचानक में गरीब थे अमीर हो गए। तो इस तरह की चीज़ें को आठवां हाउस करता है रिप्रेजेंट। साथ ही आठवां हाउस रिप्रेजेंट करता है आपके लाइफ की लॉन्गिटिविटी को। शॉर्ट लाइफ है, लॉन्ग लाइफ है, वो हम आठवें हाउस से देखते हैं। जब Shani आपकी कुंडली में अच्छी पोजीशन पे है, उच्च का है और उसकी दृष्टि आठवें स्थान पे पड़ती है, जो Shani का जो नेचर है Delay करने का, तो वो आपके जो लाइफ की लाइफ स्पैन को बढ़ा देता है, यानी वो Delay कर देता है। तो आपका जो लॉन्गिटिविटी वो बढ़ जाती है, आप लंबी आयु वाले व्यक्ति होते हैं और अच्छे से अपनी लाइफ जीते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने कहा, आठवां स्थान आपकी लाइफ में सडन अप सडन डाउन लाता है, फ्लक्चुएशन करता है, अचानक में एक्सीडेंट हो जाना, अचानक में लॉस हो जाना, अचानक में प्रॉफिट होना। लेकिन जब Shani की कुंडली, Shani जब ग्यारहवें स्थान में बैठ के आपके आठवें स्थान पे दसवीं दृष्टि डालता है और अच्छी पोजीशन में डालता है, तो ऐसे जातक का जो ये अप एंड डाउन फ्लक्चुएशन वाला जो चीज़ें होती है उसको स्लो कर देता है, यानी उसको Delay कर देता है। तो ऐसे जातक की जो लाइफ होती है वो बहुत स्मूथ होती है, इन्हें ज़्यादा लाइफ में अप एंड डाउन नहीं करना पड़ता या उस चीज़ों का सामना नहीं करना पड़ता, तो एक स्मूथ और हेल्दी लाइफ जीते हैं ऐसे जातक।
दोस्तों, ये था मेरा analysis Saturn in eleventh house. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। धन्यवाद।